नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। जो भैया दीदी हमारे चैनल पे नए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करना ना भूलिएगा। तो लास्ट तक देखना वीडियो दोस्तों। आज मैं वीडियो कुछ ब्लॉगिंग का नहीं बना रही हूँ, न बच्चों को दिखा रही हूँ। आज मैं खुद आप सबसे टाइम निकाल के बातें करूँगी, कुछ अपनी ज़िंदगी का अनुभव शेयर करूँगी और आप सबको भी कुछ सोचने समझने का टाइम मिलेगा। और ऐसा भी लाइफ होता है, ऐसा भी ज़िंदगी होता है, सबके लाइफ में कुछ ना कुछ दुख कहानी होता ज़रूर है। तो मैं अपना कहानी बताऊंगी। पहले भी वीडियो में एक दो बार मैं ज़िक्र की थी, थोड़ा तो बहुत मैं कम की थी। और आज मैं टाइटल जो डाली हूँ, सच बता रही हूँ, उस, उस बात को ज़रूर बताऊँगी, चाहे वो आप सबको अच्छा लगे या बुरा लगे, या तो मेरे घर परिवार को बुरा लगे या मेरे हस्बैंड को लगे, लेकिन आज मैं बोलूँगी। और, और कई भाई बहन बोलेंगे सोशल मीडिया पे सब चीज़ बोलना नहीं चाहिए। बात तो सही है, लेकिन हम सोशल मीडिया पे इसलिए बोल रहे हैं, बाकी हमारी बहनों को, हमारी जो आने वाली पीढ़ी है, बेटियों को कुछ सीख मिलेगा कि हम ज़िंदगी में मेहनत करेंगे, हिम्मत नहीं हारेंगे तो हम अपना जीवन भी कुछ खुशहाल बना सकते हैं। तो चलते हैं, ज़्यादा बात नहीं करते हुए आप सबके साथ मैं अपनी ये कहानी शेयर करती हूँ। और ज़रूर कमेंट में अपना अपना अनुभव लिखना कि मैं गलत की कि मैं सही की। तो पहले मैं शुरू करती हूँ अपने ननिहाल से बात। मेरी मम्मी मेरे नाना के एक ही बेटी थी और हमारे नाना मेरे मम्मी की शादी वैसे सात आठ साल के बीच में कर दिए थे। हुआ था तो जब बड़े हुए तो गौना आता है तो हमारी मतलब ये कहानी इतना तक तो मैं नाना के मुंह से सुनी। फिर उसके बाद में पिताजी माँ को पसंद नहीं करते थे। दो साल बीता, उसके बाद में मैं जब हुई तो बोले कि बेटी हो गई, अब इसको रखेंगे नहीं। तो मेरे नाना मेरा ज़िम्मेदारी ले लिए, हमको पढ़ाने लिखाने लगे। तो उसके लिए भी माँ ताना सुनी कि ये सात साल बीत रहा है, एक ही लड़की इसको हुआ, इसके माँ को भी एक लड़की हुआ था, मेरे नानी को भी एक ही लड़की मम्मी हुई थी, बाकी कोई औलाद नहीं था। उससे भी मम्मी को बहुत परेशानी झेलना पड़ा। देवरानी जेठानी, उनकी सास ननद जो भी प्रताड़ित की, मार पीट की, उनके साथ गाली गलौज की। तो पिता को भी मम्मी पसंद नहीं थी, वो भी सपोर्ट नहीं करते थे। सात साल बाद मेरी छोटी वाली बहन जो रीता है वो हुई, तो उसके बाद में मामला और गंभीर हो गया कि यहाँ पर दो बेटी हो गई, अब तो इसके बेटी बेटी होंगी, को निकाल दें घर से मम्मी को। फिर नाना हमारी पंचायत बैठाए, बोले अब की बार अगर बेटी हो गई, देखिए जो कुदरत का नियम है उसके लिए भी पंचायत, अब की बार अगर बेटी होगी तो मेरे घर भेज देना, मैं, मैं तलाक दिला दूंगा, नाना बोले जिम्मेदारी लिए। तो नाना को भगवान पे भरोसा था, तो नाना हमारी छोटी बहन को लेकर अपने घर आ गए।
फिर उसके बाद में जब अपने घर आ गए लेकर तो हम दोनों बहनों को अच्छे से पालन पोषण करते। और दोस्तों, उनके पास भी कोई बेटा तो था नहीं, कमाने का कोई ज़रिया नहीं था, बस यही था, जंगल से लकड़ी काट के लाते और टोकरी बनाते, बना के बेच कर हम सबको खिलाते उसी में। कपड़े भी बहुत कम रहते थे, किस तरह खाना खिलाते थे हम ही सब जानते हैं या वो जानते हैं। जब हम सब, हम बारह साल के हुए तो पिता को ऐसा लगा कि अब चलो, और बीच में तीन साल बाद मैं भूल गई, तीन साल बाद मेरा भाई हुआ तो उससे वो जो बात था वो सुलह हो गया, मतलब तलाक नहीं होगा अब। तो कुछ तो हमारे पिता मानने जानने लगे माँ को। वो सोचे कि ये हमारी दोनों बेटी हैं, चलो एक बेटा हो गया, अब हम, हमें मानना जानना चाहिए। तो जब वो गए ननिहाल में पहली बार हम सब देखे तो पिता को हम पहचानने से इनकार कर दिए, क्योंकि नाना और नानी को हम अपना माता पिता सब मानते थे। मम्मी कभी कभी आती थी तो पिता वहाँ नाना के घर आते नहीं थे। तो हमारे मायके से और ननिहाल की दूरी करीब आठ किलोमीटर होगा। हम सबका पालन पोषण नाना हमारे बहुत कष्ट में किए हैं और बहुत अच्छा लाइफ बचपन में में भी नहीं बीता है। हम सब नहीं जानते माँ बाप का प्यार कैसे होता है। नौ क्लास में गई तो बीच में पापा को बीमारी भी बड़ी लग गई, तो उससे बहुत परेशानी, बोले उनको ब्लड कैंसर और कई एक दो बीमारी और लेबर का भी था, किडनी का भी था। तो इतना पैसा दवा कराने के लिए ना तो पिता के पास था, ना तो नाना के पास, ना तो माँ के पास था। तो वैसे टम्पा वाली दवा सरकारी लाया करते थे, खाया करते थे किसी तरह। तो फैसला हुआ कि अब ये लड़की यानी चौदह साल की हो गई, अब इसका शादी खोजो। तो एक दो जगह खोजे शादी, नाना और पिताजी हमारे। तो वहाँ पर दान दहेज ज़्यादा मांगते थे, कहीं कहीं लड़का शराबी था। तो पिता से अपने नाना से सवाल की कि नाना सोचिए अभी मैं पढ़ना चाहती हूँ। तो मेरे पिता जवाब दिए कि बेटा हम पढ़ा तो नहीं पाएँगे, पहले भी नहीं कुछ कर पाए, अब देखो जब करने के लायक हुए तो हमें बीमारी लग गई, हमारा पता नहीं कब देहांत हो जाए, कब हम इस दुनिया से चले जाएँगे, तो तुम सबका कौन होगा, नाना कहाँ से खोजेंगे। बात वो बोले, मैं झिझक शर्म नहीं की, क्योंकि उस समय बेटी अपने पिता से बात खुलकर करती भी नहीं थी, लेकिन मैं हिम्मत करके की, क्योंकि वो दुख मैं देखी थी और अपनी उम्र से ज़्यादा मेरा सोच बड़ा हो गया था, क्योंकि हम ऐसी स्थिति में पले बड़े ही थे। यहाँ मेरे हस्बैंड को देखे, शकल सूरत बहुत अच्छे लगते थे पहले चंदन के पापा, अब बीमार बीमारी से थोड़ा उनका शकल चेहरा सब बदल गया। ये चंदन के पापा शादी के बाद में गए तो पिता हमारे बैठे खान खाना खाने लगे, कुछ उनसे बातें किए, सवाल किए, बात करके कुछ उनको अनुभव हुआ कि ये लड़का थोड़ा दिमाग नहीं है, होशियार नहीं है, समझदार नहीं है। तो उनको बहुत चोट लगी हमारे पापा को कि मैं कहाँ से मतलब कितनी बड़ी गलती हो गया, शकल पे जाकर शादी किया। हर परिवार में दोस्तों ऐसा नहीं था जितना अमीर वो सब थे उतना यहाँ भी थे। फ़र्क ये था यहाँ पुराना घर था, वहाँ हमारे नया घर बन गया था। खेती बाड़ी उतना उतना ही था, औकात में भी उतने थे। तो जब चंदन के पापा वहाँ से चले आए, ये एक साल शादी के सात महीना आठ महीने के बीच का बात बता रही हूँ, चले आए तो मेरा दिन धरने का टाइम हो गया कि अब भेजना है। के पाँच छः महीने बाद गई थी ससुराल और शादी में गई थी तो दो चार दिन के लिए। तो अब पापा हमारे हमको बोलने लगे, माँ को बैठाए, हमको बोलने लगे, बहुत पहले बहुत प्यार से बोले, नहीं बेटा वहाँ मत जाओ, ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी, नरक बन जाएगी, कभी तुम्हें सुख नहीं मिलेगा। मैं जिद कर दी, नहीं हमें जाना है तो वहीं पे जाना है, तुम सब क्यों गलती किए, पहले हमारा शादी तो तुम ही सबने करवाए हैं तो हम ऐसा गलती नहीं करेंगे। क्योंकि चंदन के पापा का बात, स्वभाव, विचार दोस्तों हमें अच्छा लगा, भले ही ज़्यादा होशियार समझदार नहीं थे। इनके पास फ़ोन की तो नोकिया फ़ोन पहले चलता था और वो भी पड़ोस में जाकर फ़ोन की, ये शहर में रहते थे तो मकान मालिक के पास फ़ोन की, इनसे बात की कि देखो हमारा दिन टाइम बोल रहे हैं पापा नहीं रखने को, हम भेजेंगे नहीं। तो चंदन के पापा बोले नहीं ऐसा तुम मत करना, अगर कुछ भी करते हैं वो लेकिन एक्शन ज़रूर लेना, बोलना हम जाएंगे तो वहीं जाएंगे और शादी क्यों किए तुम सब जब वो नहीं ठीक था, नहीं समझदार था लड़का। नाना तो मेरे नहीं बोले कि मत जाओ, नाना बोले जैसा जब हो गया उसी में काट लो, अच्छा निकलता है। नाना का सोच ये था। पापा का सोच था कि हम ये शादी तोड़वा के हम दूसरे जगह करेंगे, अभी कुछ कोई बात नहीं है। हम ज़बरदस्ती करके अपने पापा से बोले कि नहीं हमें जाना है तो वहीं पे जाना है। तो मेरे पापा बोले आज से तू मेरे लिए मर गई, मैं आ, मैं तुम्हारे लिए मर गया, ऐसा बात बोले थे। और बोले थे तू ज़िंदगी में कभी सुकून की ज़िंदगी नहीं जिएगी, ये हमसे लिखवा ले। दोस्तों मैं अपने पिताजी से इतना बगावत की थी। वहाँ पर बात ख़त्म नहीं हुई, जब चंदन के पापा और हमारे ससुर जी लेने गए वहाँ पर, तो मेरे पापा एक पैसा भी माँ को नहीं दिए कि जाकर तुम साड़ी खरीद दो, चूड़ियाँ खरीद दो, कुछ भी नहीं। और माँ भी पापा से लड़ाई लड़ने लगी कि जब तक तुम्हारा उम्र था इसी तरह अझा बझा के रखे, इसी तरह जांच परख के रखे कि ये नीक नहीं ठीक नहीं, उसी तरह दामाद को भी बुरा बना रहे हो तुम। तो पापा बोले कि तुम अब जाओ, जो पैसा रखी हो अपने पैसे से विदाई कराओ, then लेन कराओ। तो दोस्तों बहुत मुश्किल में मेरी माँ सौ रुपया डेढ़ सौ की एक सौ बीस का साड़ी लाकर दी और वही साड़ी मैं पहन के ससुराल आई, सही से ना चूड़ियाँ ना कुछ, और यहाँ पर किसी को कानों कान खबर नहीं होने दी।
इस बात को और सिर्फ़ मेरे हस्बैंड मैं जानती थी और शायद हस्बैंड सासू माँ से ज़रूर बताए होंगे। तो बात तो बात यहीं पे आकर ख़त्म नहीं हुई। जब मैं आई ससुराल में तो मैं चंदन के पापा से बोली कि हमें पढ़ना हमें हमारा नाम लिखवा दो। तो हमें दो तीन क्लास तक पढ़ने का मौका चंदन के पापा दिए थे दोस्तों, सच बता रही हूँ, इतना वो काम किए हैं मेरे ज़िंदगी में अच्छा और बहुत अच्छा किए हैं, ऐसा बात नहीं है। तो आप समझ सकते हैं जब स्कूल जाएँगे नहीं तो कहाँ से नौ तक की पढ़ाई कितना होता है, लेकिन जो भी मैं पढ़ी हमारे लिए बहुत काम आया। फिर उसके बाद में मार्कशीट पेपर लेकर इधर उधर दौड़ती कि कहीं हमारा लग जाए, किसी काम में छोटा मोटा जो भी है, आशा बहू कुछ भी, कहीं भी सुनवाई नहीं, बोलते दो लाख रुपया लेकर आओ। तो उस समय दस रुपये की कमाई तो दो लाख कहाँ से लाएँगे? करके चंदन जब हो गए तो पढ़ाई तो बंद हो गया। बोली कि दो तीन साल ऐसे पढ़ाई करवाए थे चंदन के पापा, बंद हो गया। तो कुछ यहाँ भी ससुराल में आप समझ सकते हैं, यहाँ भी पिता, एक साल बाद पिता का देहांत भी हो गया था हमारे, और इसीलिए शादी भी करवाया गया था। तो यहाँ आने के बाद में यहाँ भी आप समझ सकते हैं जिसके सर पे पिता का साया नहीं, पति थोड़ा <laughs> बोलने का, सपोर्ट करने का नहीं है तो कोई भी कोई भी उठा के मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहती हूँ। हमें कोई गलत सलत कुछ भी बोले तो चंदन के पापा किसी से बहस नहीं करते थे कि ये वाइफ है, मेरी पत्नी है, क्यों आप बोल रहे हो, क्या गलती कर रही है, कुछ नहीं। तो धीरे धीरे थोड़ा बीच में विवाद सब घनिष्ठ होने लगा सब तो मैं मायके चली गई। आप समझ सकते हैं इस बारे में बात भी करना नहीं चाहती। होता है ऐसे सभी के घरों में होता है आने जाने पे ससुराल पक्ष से। तो मैं चली गई तो चंदन के पापा भी नाराज़ हो गए। कुछ दिन बोले, अब जहाँ रहती हो वहीं खर्चा लो, जहाँ रहती हो वहीं पे खर्चा लो। मैं दो साल तक मायके में ऐसे पड़ी थी नाना के पास। तो इसी तरह हम बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा हमको। फिर मैं आई दो साल के बाद तो यहाँ पर देखी बहुत समस्या सब अलग विलग होना पड़ा कुछ कारणवश। तो मेरे पास ना खाने का ना कोई, तो मैं कुछ दिन सिलाई भी की, पढ़ाने भी जाती थी, छोटे बच्चों को पढ़ाती थी। इतना तो पढ़ी लिखी थी नहीं दोस्तों, इंग्लिश हमें आता नहीं था, लेकिन छोटा, छोटे बच्चों को काखा गागा पढ़ा लेती थी। तो हमें उस समय में दो हज़ार रुपया मिल जाता था महीने का। तो ऐसे करके मैं पढ़ाती रही। तो बीच में चंदन के पापा बहुत बीमार हो गए, तो मेरा खेत सब गिरवी हो गया, सारा ज़िंदगी का आशा ही ख़त्म हो गया। भर्ती थी आनंद गुप्ता, अब भी वहाँ फाइल पड़ा होगा आनंद गुप्ता में भर्ती थी, बहुत सारा पैसा लग गया। तो आप सब बोलोगे कि इतना पैसा आया कहाँ से, तो खेत बारी जो भी था मेरे हिस्से का सब।
ख़त्म कर दी, यानी गिरवी रख दी। चंदन के पापा का इलाज कराई, उससे भी इलाज नहीं हो पाया। तो मैं मायके बच्चों को लेकर, सबको चंदन के पापा को लेकर चली गई कि यहाँ रहेंगे, कहाँ से खाने को मिलेगा, कहाँ से हम इन सबका कर पाएँगे। वहाँ पर नाना के पास गई, नाना का तो दुख दुगना हो गया, देखकर ऊब गए, क्योंकि पहले से भी वही ज़िम्मेदारी, फिर बीच में वही ज़िम्मेदारी। तो मैं सोची ये काम नहीं बनेगा, मैं सिलाई की। फिर वहाँ ननी, ननिहाल में भी रहकर मैं छोटे बच्चों को पढ़ाई, एक से दो, तीन, चार, तीन तक हिंदी विषय दे ली थी। तो वहाँ भी हमें वही दो हज़ार रुपये मिला और सिलाई करती थी, कुछ उससे भी पैसा निकाल ली। चंदन के पापा का एक महीने का हफ्ता का दवा भी लेकर आई। डॉक्टर से हाथ भी जोड़ती कि डॉक्टर साहब मेरे पास पैसा बहुत कम है, सही से इलाज इनका कर दो, ठीक कर दो, बस यही। तो उनको भी दया आता था, जो कम पैसा थोड़ा कम कर देते थे। तो जाकर ये तीन साल बैठे रहे घर पे और मैं तीन साल तक अपने तीनों बच्चों को और हस्बैंड का, खुद का खर्चा और कुछ नाना किए। तो तीन साल बीत गया तो मैं फिर वापस ससुराल में आई यहाँ पर। तो चंदन के पापा कुछ चले गए, जब ठीक हो गए, कुछ काम कर, करते, दो चार पैसा वो भी कमाते। और खेती बाड़ी तो थी नहीं। दो साल, एक साल तक ऐसे गली गली जो यहाँ पर किसान भैंस चराते हैं, गैया चराते हैं तो गोबर में बीन बीन के इकट्ठा लाकर और जुटा कर उसको पाथती और ईंधन उसी से जुटाती। और बच्चे सब बड़े हो गए तो खाना खर्चा भी ज़्यादा लगने लगा। तो मैं सोची कि अब ये काम ठीक नहीं, इससे हमारा पूरा नहीं हो रहा है। तो मैं बहुत परेशान थी, अंजलि बीमार थी तो मैं चौराहे पे ले गई थी दवा कराने के लिए। हमारे पास पैसा नहीं, मेरे आँखों में आँसू भी आ आ गया। मैं परेशान थी, सबसे पूछती कौन सा ऐसा काम करूँ कि मेरा कुछ स्थिति ठीक हो। तो धीरे तो सेकंड मोबाइल मैं एक हज़ार की ली, चंदन के पापा दिए पैसा और कुछ मैं काम करके जुटा के रखी। और खाने को भी नहीं था तो जुटाने को पैसा कहाँ से जुटेगा। तो मैं सेकंड मोबाइल ले ली तो मैं उस पर नेट भी भरवाई। जब सबको देख रही थी मोबाइल चला रहे हैं, सबके घर है, बच्चे जिद भी करते थे कि हमें देखना है। नेट भरवाई तो हम सब देखने लगे। पर एक वीडियो आया यूट्यूब बहू, यूट्यूब वाली बहू, तो उसका पति शराबी होता है और वो जल जाती है पता नहीं कैसे। तो उसने यूट्यूब अपना चैनल बनाई, खाना बनाना शुरू की, लोगों तक पहुंचाई। वो भी गरीब थी और पति शराबी था। तो इसी तरह देखकर मैं यूट्यूब पर आई और अपने पिता से थोड़ा उनका बात नहीं मानी, क्योंकि पिता के लिए मेरे अंदर सच बता रही हूँ कि बचपन से नफ़रत था, क्योंकि इसी माहौल में नाना नानी सब बताते थे। कोई भी बात होता था ना, बहुत लाड प्यार करते थे, लेकिन बात आ जाता था तो कहते थे, तुम्हारे पिता अच्छे नहीं हैं, ऐसे करोगी तो हम सब इतना पाल पोस रहे हैं, ऐसा रहें, ऐसा कर रहे हैं और कहाँ जाती। तो कहते हैं ना, कोई भी अपना हो, खास हो, लेकिन माँ बाप के अलावा अगर कोई और मदद कर रहा है, कर रहा तो बात सुना देगा। बीच में बहुत कठिनाई आई और अब जाकर हम दोस्तों ये नहीं जानते कि हस्बैंड का किस तरह कमाई होता है, किस तरह चीज़ बिके, शॉपिंग, किस तरह मेकअप का सामान, किस तरह साड़ी, इसी थोड़े में काट ली और उनके साथ मैं खुश बहुत थी और हूँ। लेकिन थोड़ी ज़िंदगी में परेशानी, प्रॉब्लम आ जाता है ना, तो पिता के बात याद आ जाता है। नहीं बताइए, अपने पिता का बात ना रखे, जीवन में गलती की या बुरा की, हम कभी हिम्मत नहीं हारे। जिस परिस्थिति जैसी आई उसी में ढल गए। ये है हमारे में। बात तो निश्चय है, जो इंसान बचपन से दुख देखा है तो वो आगे चलकर कुछ ना कुछ बनने का, कुछ अपना भविष्य सुधारने का काम ज़रूर करेगा। लड़के को, लड़की को कुछ पढ़ा लिखा ज़रूर होना चाहिए। अगर लड़का लड़की में दोनों में पढ़े लिखे हैं तो वो अपना हक, अपना अपना किस तरह ज़िंदगी चलाना चाहिए, किस तरह हमें घर का मैनेज करना चाहिए, वो उनके अंदर कुछ सीख रहेगा। अब जब लड़का नहीं पढ़े रहेगा, लड़की नहीं पढ़े रहेगी, तो उसके ज़िंदगी का फैसला कोई और लेता रहेगा, उसका फ़ायदा कोई और उठाता रहेगा, ये मान के चलिए। और हम सबका समय था, हम सब काट लिए, हस्बैंड नहीं पढ़े थे, कोई बात नहीं है, सुख दुख लगा रहता है। आगे भी अभी ज़िंदगी ख़त्म नहीं हुई है, आगे पता नहीं कितना समस्या का सामना करना पड़ेगा। इसी तरह अपनी अपनी कहानी ज़िंदगी में सबको शेयर करना चाहिए, ज़िंदगी में आगे बढ़ने का सीख भी मिलता है। हमें किसी के ऊपर जल्दी विश्वास भी नहीं करना चाहिए, आजकल भरोसा भी नहीं करना चाहिए। भरोसा उतना करो कि जितना चल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।